सद्गुरु यह सवाल अनूप ने पूछा है। नमस्कारम सद्गुरु। मैंने इनर इंजीनियरिंग की है और मैं अपने परिवार को भी यह करवाना चाहता था। हालाँकि lockdown के कारण हम इसके बजाय इनर इंजीनियरिंग ऑनलाइन के बारे में सोच रहे हैं। क्या आप इनर इंजीनियरिंग ऑनलाइन और इसके फ़ायदों के बारे में कुछ बता सकते हैं?
आपने lockdown का इंतज़ार क्यों किया? अगर आपको इनर इंजीनियरिंग से बहुत फ़ायदे हुए थे तो आपने इसे अपने परिवार को भेंट करने के लिए इतना इंतज़ार क्यों किया? अब जब आप अपने परिवार के साथ बंद हो गए हैं, अब आप उन्हें बदलना चाहते हैं। मैं मैं इस इरादे की सराहना करता हूँ, लेकिन वास्तव में अगर आपको, अगर आपने वास्तव में इनर इंजीनियरिंग को आत्मसात कर लिया है, उसके मूल तत्व को, तो ज़रूरी नहीं है कि आपके परिवार वाले इसे करें। आप इसे कीजिए। बस आप अपनी उपस्थिति से ही लोगों को रूपांतरित कर सकते हैं। ज़ाहिर है ऐसा कुछ नहीं हुआ है, तो उन्हें भी इसे करना होगा। सौभाग्य से इनर इंजीनियरिंग का तैयारी वाला हिस्सा ऑनलाइन है, ऑनलाइन भी उपलब्ध है, तो उन्हें उसे करने दीजिए। इसके क्या फ़ायदे हैं? तो ये ये हम इसे वनवास नहीं कह सकते। lockdown के लिए पारंपरिक शब्द क्या है? शायद कोई शब्द नहीं है। वैसे भी आप घर में ही हैं। अगले कुछ हफ्तों का ये घरवास का अनुभव आपके लिए सुखद हो जाएगा अगर वे सभी इनर इंजीनियरिंग ऑनलाइन में हिस्सा लेते हैं, क्योंकि इनर इंजीनियरिंग ऑनलाइन वह हिस्सा है। इनर इंजीनियरिंग की प्रक्रिया में शरीर, मन, भावना और ऊर्जा शामिल हैं। हमें शरीर और ऊर्जा के साथ जो करना है उसके लिए हमें आपके सामने होना होगा, क्योंकि ये एक प्रकार का ट्रांसमिशन है, ये कोई शिक्षा नहीं है। लेकिन हम मन और भावना के साथ जो करते हैं वो एक तरह की शिक्षा है जिसे आप ऑनलाइन अनुभव कर सकते हैं। ज्यादातर इंसानों के लिए अगर उनके सोचने और महसूस करने का तरीका बदल जाए तो आप देखेंगे कि उनके जीवन में एक जबरदस्त बदलाव आया है। अभी अगर आप वो सोच सकें जो आप चाहते हैं, मजबूरी में या कुछ और नहीं, तो आप स्वाभाविक रूप से आनंदित होंगे।
अगर अभी आप अपनी भावनाओं को बहुत सुखद रख सकें, अरे आपका घर इतना सुखद होगा, तो सभी मानसिक और भावनात्मक फायदे जो स्वाभाविक रूप से सामाजिक बर्ताव में भी दिखते हैं, ये सारे फायदे हैं। ऊर्जा का आयाम और भौतिक पहलू, उसे डायरेक्ट ट्रांसमिशन के रूप में करना होता है। ये ऑनलाइन नहीं सिखाया जाएगा क्योंकि उसके कई मायने हैं। शांभवी महामुद्रा आपको अलग से सीखनी होगी, लेकिन इनर इंजीनियरिंग ऑनलाइन आपके सोचने और महसूस करने के तरीके को बदल देगा। ज्यादातर लोगों को लगता है कि यही सबसे बड़ा रूपांतरण है। अगर कोई अलग ढंग से सोच पाता है और महसूस कर पाता है और वे सुखद इंसान बन जाते हैं, तो लोग आमतौर पर कहते हैं कि वो एक आध्यात्मिक इंसान है, वो बहुत शानदार है। नहीं नहीं नहीं, वो सिर्फ एक सामान्य इंसान है। दूसरे अभी भी विकसित हो रहे हैं। अगर कोई इंसान जागरूक है, वो सोचता है जो वो चाहता है, मजबूरी में नहीं, और अपनी भावनाओं को वैसे रखता है जैसा वो चाहता है, तो ये सिर्फ एक इंसान है। ऐसा नहीं है कि उसने कोई सिद्धि हासिल कर ली है, नहीं, वो सिर्फ एक इंसान है। दूसरे लोग जो वैसा सोच भी नहीं सकते, महसूस भी नहीं कर सकते जैसा वो चाहते हैं, ये एक विकास का मुद्दा है। तो इस विकास के मुद्दे को इनर इंजीनियरिंग ऑनलाइन कार्यक्रम के जरिए परिवार में, देश में और दुनिया में संभाला जा सकता है।